Kendrika Academy, our success your mission.
Now determinant u कैसे निकाले, तो ये क्वेश्चन पूछा ये गया है हमसे, e to the power a equal to कितना। ओहो, अभी प्रॉपर्टी सॉल्व किया था, उसके हिसाब से ये जो मैं 10 स्टेप 5 स्टेप करने वाला था वो सब गायब हो गए, और आंसर सिंपली है e to the power trace of a। और e to the power trace of a क्या होता है, ये रहा, ये रहा, इसको ऐड करो 1 + 0, आंसर is e का पावर 1, खत्म, डन हो गया। बस इतना ही करना था आपको, कुछ नहीं करना था। एक प्रॉपर्टी ये है, और दूसरा ट्रेस की प्रॉपर्टी है, वो आपको आता होगा, मैं एक लाइन में लिख देता हूं, पॉज कीजिए, नोट कीजिए। एग्जाम प्रॉपर्टी 2, इसको देख लीजिए। इसमें क्या होता है, इसमें भी पूछा जाता है trace of e to the power a कितना। आसान है, क्या करेंगे, trace S e to the power lambda S inverse, वही फॉर्मूला याद कीजिए। ट्रेस की प्रॉपर्टी है कि trace A B C is equal to trace of B C A is equal to trace of C A B। ये पूरा साइक्लिक ऑर्डर में ट्रेस सेम होता है, तो अगर मैं इसको साइक्लिक बना डालूं तो क्या होगा, ये देखो, और इसकी वैल्यू आइडेंटिटी, तो आंसर हो गया trace e to the power lambda. इसका मतलब ये भी आसान है, ये भी आसान है। कैसे आसान है, आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है लैम्डा 1 क्या है, लैम्डा 2 क्या है, और सिंपली रख देना है। मतलब आंसर क्या होने वाला है, ई का पावर लैम्डा 1, ई का पावर लैम्डा 2, डॉट डॉट जितने हैं आगे लिख डालिए, और फाइनली आंसर हो जाएगा ई का पावर लैम्डा 1 प्लस ई का पावर लैम्डा 2। प्रोडक्ट मत करना, प्रॉपर्टी सही से पता होनी चाहिए। आंसर ट्रेस, खत्म, बस इतना ही करना था, कुछ नहीं। आइगन वैल्यू निकालो, एक्सपोनेंशियल में चढ़ा के ऐड कर दो, फाइन। अब आते हैं एक अच्छे क्वेश्चन पे जिसमें पूछा जाएगा what is the exponential of a matrix. आप उसको लॉन्ग कट से सॉल्व करेंगे, लेकिन मैं आपको उसे शॉर्टकट से सॉल्व करना यहाँ पे सिखाऊंगा। लॉन्ग कट के स्टेप्स मैं आपको clear करूंगा, आपका काम है उसे शॉर्टकट में यहाँ सीखना। ओके, पॉज कीजिए, लिख लीजिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, ये भी एग्जाम किसी जेस्ट में या tifr में आया हुआ है, इसको देखते हैं। एक matrix दी हुई है, हैमिल्टोनियन matrix H, कुछ भी ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। मैं इसको देता हूं 1/2 रूट अंडर 3/2 0 1 0 0 और रूट 3/2 माइनस 1/2। ये एक matrix है। आपको क्या करना है, आपसे पूछा गया है मुझे ये बताओ what is exponential I pi h by 2। ओह, ये क्वेश्चन है, ये कितना होगा। एग्जाम में 4 matrix दी होगी, आपको फाइंड आउट करना है कौन सा है। ओके, देखते हैं आपको करना क्या चाहिए। आपको अगर लॉन्ग कट से बनाना है, जो कि मैं नहीं बताने वाला हूं, this is your work, आप इसको आराम से जो स्टेप बता रहा हूं उसको फॉलो कीजिए, आराम से कॉपी उठाइए, सॉल्व कर डालिए। कैसे, practice practice, it will be a practice for you. Long cut, लॉन्ग कट में क्या करेंगे, सबसे पहले कुछ नहीं है, अगर कोई पूछ रहा है फॉर्मूला, इसका मतलब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना ई का power some matrix which is I pi h by 2 is equal to some S e to the power I pi lambda matrix. तो लैम्डा matrix में क्या करो, याद करो, याद करो, matrix में अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं आई पाई बाई 2 तो अंदर तुम एंटर करवा सकते हो, तुम्हारी मर्जी, you can do it. नहीं तो या इसे कुछ कांस्टेंट एप्सिलॉन not मान के रखो, लास्ट में ऐड कर देना। ई का पावर लैम्डा एस इनवर्स, इसको सॉल्व करना, कोई भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं हेल्प करूंगा, don't worry. तो यहां पे हमें आइगन वैल्यू निकालना है। क्या आसान होने वाला है? नहीं, एक आइगन वैल्यू तो 1 ही है, दूसरा आइगन वैल्यू, तीसरा आइगन वैल्यू निकालना है हमें। That's your work, you have to do it. मैं इसका शॉर्टकट बताता हूं, हमें एग्जाम में physics पॉइंट ऑफ व्यू से चीजों को कैसे करना होगा, ये देखो। तो e to the power I pi h by 2 equal to S e का पावर लैम्डा एस इनवर्स। ये करेंगे कैसे, तो आइगन वैल्यू निकालना, आइगन वेक्टर्स निकालना, एस बना लेना, एस इनवर्स बना लेना, याद है मॉडल matrix, याद है, पीछे देखो, ई का पावर लैम्डा कर दो, फाइनली आंसर मिल जाएगा। लेकिन बहुत टाइम लगने वाला है एग्जाम में, ना तुम्हारे पास स्पेस है ना तुम्हारे पास टाइम है, पूरे स्पेस टाइम की कमी है, ठीक है। तो हम कैसे करें, अच्छा इसका शॉर्टकट देखते हैं। शॉर्टकट देखो, शॉर्टकट में क्या करेंगे, गौर करो, जब भी कोई क्वेश्चन एक्सपोनेंशियल में पूछा जाए तो एक चीज तो हमें पहले से पता है कि हम एक्सपोनेंशियल को एक्सपेंड कर सकते हैं। कैसे एक्सपेंड करेंगे पहले से पता है, टेलर एक्सपेंशन अभी करवाया था, ओके। लेकिन उससे पहले ये जानिए कि ये क्वेश्चन, ये ट्रिक तभी अप्लाई होता है जब ये h का पावर स्क्वायर या आइडेंटिटी हो जाए, या h का क्यूब आइडेंटिटी कुछ हो जाए, h आ जाए, सेम चीज है, या उसका कोई पावर nth जो है वो h से रिलेटेड हो। अगर ऐसा हो जाए उस केस में हम ऐसी प्रॉपर्टी यूज करके काम कर सकते हैं। तो आप पूछोगे ऐसा होने वाला है क्या? बिलीव मी, होने वाला है। कैसे होने वाला है? physics के क्वेश्चंस हैं, these are not arbitrary matrix, these are those matrix which are continuously used in physics questions. वही क्वेश्चन दिए जाते हैं जो कि आगे इंटीग्रेटेड पीएचडी में या रिसर्च में आप पढ़ने वाले हैं, तो वो physics के काम का है। आर्बिट्रेरी कुछ भी 1 2 3 4 8 9 लगा नहीं सकते, याद रखना। ओके, तो इसको कैसे करें, कैसे करें, तो गौर करो, अभी आपका काम है ये, मैं इसको रब करता हूँ। आपको क्या करना है, आपको निकालना है h का स्क्वायर कितना, और आप देखोगे ये आइडेंटिटी आने वाला है। पॉज करो वीडियो, वीडियो पॉज करो और फाइंड आउट करो कितना आंसर है। तो h का स्क्वायर i ही आएगा, देखना। इसका मतलब h cube कितना होगा, तो कह रहे हैं जितने ऑड पावर होंगे वो आपके सिर्फ h ही बनने वाले हैं, h ही बनने वाले हैं। तो इससे फायदा क्या, देखो देखो, तो एक्सपोनेंशियल ओपन करो, 1 plus x by factorial 1 plus x square by factorial 2, वही पुराना क्वेश्चन कर लें। तो आंसर कितना आया, तो हम कहेंगे e I pi h by 2, expand करो, आइडेंटिटी पहला बना, मतलब लिख देते हैं, प्लस अगला क्या करें, अगले में I pi h by 2 1 by factorial 1 लगा देते हैं, प्लस 1 बाई फैक्टोरियल 2 लगा देते हैं, I pi h by factorial sorry 2 का square plus 1 by factorial 3 I pi h by 3 sorry 2 का होल क्यूब ठीक है, ठीक है, plus dot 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 dot. तीन टर्म देख लेते हैं, ग्रुपिंग करेंगे। अब ग्रुप इंपॉर्टेंट है, आप सारे ग्रुप को एक साथ E1 वाले कर लो। क्वेश्चन है क्यों करें E1 को एक साथ? E1 को इसलिए एक साथ करो क्योंकि h का स्क्वायर आइडेंटिटी है, तो इन सब में h का स्क्वायर बचने ही नहीं वाला, सब गायब होने वाले हैं। तो फाइनली हमारी जो ग्रुपिंग होगी, h का स्क्वायर i, h का पावर 4 आइडेंटिटी, h का पावर 6 आइडेंटिटी, 8 आइडेंटिटी, सब आइडेंटिटी है। तो फाइनली बनेगा i plus, अगला क्या है, तो 1 बाई फैक्टोरियल 2, i लिखिए 1 लिखिए, डजेंट मैटर, matrix होगा तो वो करेंगे। यहाँ पे i pi by 2 का होल स्क्वायर, क्यों ना मैं i का स्क्वायर कर दूं, i का स्क्वायर is -1, पता है, पता है, -1। अगला क्या होगा, अगला हो जाएगा i का पावर 4 मतलब +1, इसका मतलब एक प्लस एक माइनस, एक प्लस एक माइनस, यही चलने वाला है। ये हो जाएगा 1 by factorial 4 pi by 2 का power whole 4 minus dot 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 dot, ये लगा लो, हो जाएगा प्लस। इस पे फोकस कीजिए, अगला टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां ध्यान दीजिए, गौर कीजिए। पहले वाले में मैं h को पिक करता हूं और i को भी पिक कर लेता हूं, तो मैं लिखता हूं I h। अच्छा ऐसा क्यों किया मैंने, क्योंकि गौर करिए यहां नेक्स्ट टर्म जो आने वाला है वो होगा h cube. H cube कितना होगा, पीछे लिखा था h cube equal to h, इसका मतलब h5 में भी h आएगा, 7 में, 9 में, सब में h आने वाला है। तो क्यों ना उस h को बाहर निकाल ले, h आया बाहर, ओके, i को भी बाहर निकाल लेते हैं। तो अगर एक i मैं बाहर ले लूंगा तो क्यूब वाले में I square बचेगा, माइनस हो जाएगा, फिर से वही काम, प्लस माइनस प्लस माइनस, ये होने वाला है। ओके ओके ओके, देखो I h, अब क्या करें, अगर मेरा I h आ गया तो हम इसमें क्या करेंगे, बचेगा क्या, तो एक बचेगा pi by 2 minus 1 by factorial 3 of pi by 2 का whole cube plus dot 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 dot, इसको लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन ये बना क्या, इतना करके हमने पाया क्या, तो देखो देखो कितना सिंपल हो गया। जो काम मेरा 5-6 स्टेप में होने वाला था, बस दो ग्रुपिंग के कारण कितना आसान हो गया। क्या जानते हो, ये cos pi by 2 का एक्सपेंशन है प्लस I h, ये किसका है, साइन पाई बाई 2 का एक्सपेंशन। ओहो, और आप जानते हैं cos pi by 2 कितना होता है, 0, और साइन पाई बाई 2 1। इसका मतलब मेरा फाइनल आंसर क्या बना, I h। ओहो, इसका मतलब आंसर आना चाहिए था 1 by 2 root 3 by 2 0 0 minus 1, sorry 1 0 0 0 root 3 by 2। ठीक है, हाँ, तो आंसर क्या आना चाहिए था, बस ये, इसको आई से मल्टीप्लाई कर दो, ये आंसर है एक्सपोनेंशियल ऑफ matrix. ठीक है, लिख लो, इतनी बार इसे करो कि तुम्हें याद हो जाए। अच्छा, अब आते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको दिया था, उसको बस मैं बता देता हूं, अभी आपका काम है, आप उसे सॉल्व करें, ना आए कमेंट सेक्शन में बताइए, I will help you out, don't worry. Pause कीजिए, नोट कीजिए। लास्ट, तो लास्ट पार्ट पे हम आते हैं, बस हिंट देना है मुझे, आपको आता है, आप होशियार हैं, you can do it. देखिए, तो मैंने कहा था मेरा matrix क्या है, मैं आपको सिर्फ हेल्प कर देता हूं चीजों को अच्छे से ग्रुप करने के लिए।
ओके, ये क्वेश्चन था, लेकिन इसमें पूछा बहुत आसान पार्ट था। इसमें ट्रेस पूछा गया था, ट्रेस एक्सपोनेंशियल एच का, सॉरी हाँ ट्रेस, हाँ ठीक है, ये आपको निकालना है। लेकिन मान लीजिए आपसे पूछा जाता मुझे ये बताओ एक्सपोनेंशियल ऑफ एच कितना है, यही कितना है, ये बता के दिखाओ, ये क्वेश्चन है। एच लिखिए, ए लिखिए, आपकी मर्जी। कैसे करेंगे? तो गौर करो, इसमें सिर्फ ग्रुपिंग मैटर करता है, पिछला एग्जैक्टली 2 कॉपी, पीछे जो क्वेश्चन किया है वही करना है। मैं बस रीअरेंज कर देता हूं। पीछे आई में था, आयोटा था, पाई बाई 2 एंगल भी पड़ा हुआ था, वो सब आपको देखना है। ओके, तो कैसे करें? तो मैंने कहा इसको करने के लिए अपने matrix को उठाओ, इसमें से पाई बाई 4 कॉमन ले लो। अब जैसे ही आपने पाई बाई 4 कॉमन लिया तो ये बन गया 0 1, यहाँ बना -1, यहाँ 1, यहाँ -1। देखते जाइए, देखते जाइए। ओके, अगर ये आया, अब इसके बाद मैं करूं क्या? गौर कीजिए, क्या ये आपको कोई matrix दिख रहा है? क्या ये पॉली सिग्मा एक्स है? नहीं। क्या ये सिग्मा वाई है? हाँ हाँ। कैसे कैसे कैसे? तो क्यों ना मैं इसमें यहां पे i into minus आई कर दूं। जानते हैं i into minus आई क्या होता है? 1, 1 तो कर ही सकते हैं मल्टीप्लाई। तो i into minus आई, और इस माइनस आई को यहां से हटाओ, यहां से हटाओ और एंटर करवा दो। ये बना माइनस आई, ये बना प्लस आई, देखते जाओ देखते जाओ, ये बना माइनस आई और ये बना प्लस आई। ओ, तो अब ये दो matrix हैं पॉली वाले। मेरा रीअरेंज करके पार्ट आया i pi by 4 0 0 0 minus I I minus I I। अच्छा, इस matrix को मान लो कोई matrix ए या बी, आपकी मर्जी, I pi by 4 B। अब देखो क्वेश्चन क्या बना। तो इसका मतलब आपका क्वेश्चन क्या है? Exponential of I pi by 4 B। अब गौर करो बी का स्क्वायर कितना होगा, चेक करो चेक करो चेक करो, होल्ड करो, पॉज करो। बी का स्क्वायर आइडेंटिटी ही आने वाला है। क्यों? क्योंकि पॉली matrix के स्क्वायर आइडेंटिटी होते हैं, sigma x square I, sigma y square I, sigma z square I। अब देखो यहाँ इसका आंसर क्या होने वाला है? अरे अभी तो किया था e to the power I pi by 2 h, तो वहां पे आंसर आया था cos pi by 2 plus I h sine pi by 2। तो क्यों ना डायरेक्टली लिख दें, करो करो, पॉज करो, खुद से करो, खुद से करो। Okay, answer cos pi by 4 plus I sine pi by 4, और यहाँ बी भी लगाना भूलना मत, भूलना मत, पाई बाई 4। तो finally cos pi by 4 1 1 को आइडेंटिटी लिख देते हैं, plus I times B, B matrix हमें पता है, बी matrix पता है, ये रही बाय √2। अब क्या करोगे, इसको 4 × 4 लिखो, आई बी लिखो, बाय √2 कर दो, that will be the answer. ठीक है, तो देखो हमने कितना कवर किया, हमने बहुत सारे पार्ट, 3 पार्ट में कवर कर लिया चीज़ों को। ठीक है, तो आपका काम है जितना बताया गया है उसे करिए और सारे questions, believe me, trust me, सारे क्वेश्चंस बन जाएं। और जो ना बने मुझे सेंड कीजिए, I will help you out. ठीक है, तो कोई भी क्वेरी हो, कुछ भी हो, आप कमेंट कर सकते हैं। और जो भी अगले नए अपडेट्स आने वाले हैं उसके लिए आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि आप पीछे ना छूट जाएं, क्योंकि अब आगे रेगुलर ये कोर्सेज चलने वाले हैं। ठीक है, okay, good luck, solve those question, thank you.